देश में ही नहीं अपितु विदेशों में भी उत्पादन बढ़ने के समाचारों से निर्यातक मांग ठप पड़ गई है, साथ ही लोकल का व्यापार भी प्रभावित हो रहा है, जिस कारण से हाजिर एवं वायदा में जीरे के भाव लगातार घट रहे हैं। जानकारों का कहना है कि फिलहाल वर्तमान स्थिति को देखते हुए अभी हाल फिलहाल बाजार में लंबी तेजी की संभावना नहीं है। वही चालू सीजन के दौरान देश में जीरे का रिकॉर्ड उत्पादन एक करोड़ बोरी से अधिक होने के अनुमान है, जबकि गत वर्ष उत्पादन 50 से 55 लाख बोरी का रहा था। गत सीजन में रिकॉर्ड तेजी आने के आने के कारण उत्पादक राज्य राजस्थान एवं गुजरात में जीरे की बिजाई अधिक क्षेत्रफल पर की गई थी, साथ ही मौसम भी फसल के अनुकूल रहा, जिस कारण से पैदावार बढ़ने के साथ क्वालिटी भी अच्छी आ रही है। विदेशों में भी पैदावार गत वर्ष की तुलना में अधिक होने के समाचार मिल रहे हैं। भारतवर्ष के अलावा जीरे का उत्पादन चीन, टर्की, सीरिया, अफगानिस्तान में भी होता है, लेकिन क्वालिटी भारतीय जीरे की अच्छी होती है। गत वर्ष कीमतें ऊंची होने के कारण विदेशों में भी जीरे की बिजाई अधिक की गई, जिस कारण से विदेशों में भी इस वर्ष जीरा उत्पादन अधिक होने के समाचार है। सूत्रों का मानना है कि इस वर्ष चीन में जीरा उत्पादन 55 से साठ हजार टन होने के अनुमान है, जबकि गत वर्ष उत्पादन 28 से तीस हजार टन का रहा था। इसके अलावा सीरिया में उत्पादन 20 से बाईस हजार टन से बढ़कर 45 से पचास हजार टन एवं टर्की 7 से आठ हजार टन से बढ़कर 14 से पंद्रह हजार टन होने के समाचार है। अफगानिस्तान में भी जीरा उत्पादन 35 से चालीस हजार होने के समाचार है, जबकि गत वर्ष उत्पादन 20 से बाईस हजार टन का रहा था। चीन में जीरा की नई फसल का शुभारंभ हो गया है। आवक का दबाव 15 से 20 जून के आसपास बनना शुरू हो जाएगा, जबकि टर्की सीरिया में आवक जुलाई माह में शुरू होगी। चालू सप्ताह के दौरान जीरा कीमतों में मंदा देखने को मिल रहा है। हालांकि गिरते भावों के कारण मंडियों में जीरे की दैनिक आवक हो रही, लेकिन लिवाल न होने के कारण कीमतों में गिरावट बनी रही। वायदा बाजार में भी भाव मंदे के साथ कारोबार करते दिखाई दे रहे हैं। उल्लेखनीय है कि गत दिनों तेजड़ियों द्वारा चीन में जीरा में जीरा फसल खराब होने के समाचार फैलाकर कीमतों को 50 से 70 रुपये प्रति किलो तक बढ़ा दिया था, मगर अभी तक चीन में फसल की स्थिति अच्छी होने के कारण गत सप्ताह कीमतों में 15 से 20 रुपये प्रति किलो की गिरावट दर्ज की गई है। निर्यातकों की मांग न होने के कारण निर्यात का भाव मंदा रहा। पिछले तीन से चार दिन पहले निर्यात का भाव पाँच हजार सात सौ रुपये प्रति बीस किलो बोला जा रहा था, जो कि आम घटकर पाँच हजार तीन सौ से पाँच हजार तीन सौ पचास रुपये पर आ गया है, लेकिन इन भावों पर व्यापार नहीं है। जानकारों का कहना है कि हाल फिलहाल जीरा कीमतों में अधिक तेजी की संभावना नहीं है, क्योंकि आज भी दो से तीन माह तक विदेशों में नए मालों की आवक बनी रहने के कारण भारतीय जीरे में निर्यात व्यापार सीमित रहेगा। लेकिन विदेशों में आवक घटने के पश्चात कीमतों में सुधार हो सकता है, जो कि संभवतः सितंबर अक्टूबर माह में होगा, लेकिन अधिक तेजी नहीं बनेगी, क्योंकि गिरते भावों के कारण किसानों द्वारा माल रोक लिए जाने के कारण किसानों के पास पर्याप्त स्टॉक जमा है।
साथ ही जीरा कीमतों में गिरावट के चलते मंडियों में आवक भी घट गई है। गुजरात की प्रमुख मंडी ऊंझा में आवक घटकर चौदह से पंद्रह हजार बोरी की रह गई है, जबकि राजस्थान की मेड़ता, जोधपुर, नागौर, नौखा मंडी में आवक एक हजार से तीन हजार बोरी की रह गई है। किसान भाव बढ़ने पर मंडियों में माल लाएगा, जिस कारण से पूरे वर्ष माल की आवक मंडियों में बनी रहेगी। पिछले चार वर्षों से जीरा निर्यात में गिरावट जारी है। उल्लेखनीय है कि वर्ष 2022 से 21 में जीरे का रिकॉर्ड निर्यात दो लाख अट्ठानवे हजार चार सौ तेईस टन का रहा था, जो कि वर्ष 2021 से 22 में घटकर दो एक छह नौ सात एक टन एवं वर्ष 2022 से 23 में निर्यात एक आठ छह पाँच शून्य नौ टन का रह गया। चालू सीजन के प्रथम 11 माह अप्रैल फरवरी के दौरान जीरा निर्यात एक तीन दो शून्य एक नौ टन का हुआ है। Bureau report, Market Times TV.